पंजाब में शुक्रवार को हुई एक बड़ी दुर्घटना के कारण दशहरे का उत्सव बड़े मातम में तब्दील हो गया। अमृतसर शहर से सटे जोड़ा फाटक के पास शाम करीब साढ़े छह बजे रावण दहन का कार्यक्रम चल रहा था। इस दौरान एक तेज रफ्तार लोकल ट्रेन जोड़ा फाटक से गुजरी और ट्रैक के पास खड़े होकर रावण दहन देख रहे बहुत से लोग इस ट्रेन की चपेट में आ गए। स्थानीय पत्रकार रविंदर सिंह रॉबिन ने बताया कि जिस वक्त ये तेज रफ्तार ट्रेन घटनास्थल से गुजरी, बहुत सारे लोग ट्रैक के पास खड़े थे। कुछ लोग ट्रैक पर बैठे हुए थे और कुछ मोबाइल फोन पर रावण दहन की वीडियो बना रहे थे। बताया जा रहा है कि जब रावण के पुतले को आग लगाई गई तो मंच से लोगों से पीछे हटने की अपील की गई। इस वजह से भी काफी लोग मैदान से पीछे हटकर रेलवे ट्रैक पर चले गए थे। अमृतसर के पुलिस कमिश्नर सुधांशु शेखर श्रीवास्तव ने बीबीसी पंजाबी सेवा को बताया है कि मरने वालों की संख्या बढ़कर बासठ हो चुकी है। 150 से ज्यादा लोग जख्मी हैं। पंजाब के स्वास्थ्य मंत्री ब्रह्म महिंद्रा ने बीबीसी संवाददाता अरविंद छाबड़ा को बताया है कि अब तक दो अस्पतालों में करीब 50 शव पहुंचाए जा चुके हैं। तीसरे पक्ष की सामग्री में विज्ञापन हो सकते हैं। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर साझा किया जा रहा है। इसमें दिख रहा है कि लोग रावण दहन देख रहे हैं और मोबाइल से उसका वीडियो भी बना रहे हैं। तभी बाईं ओर से तेज रफ्तार ट्रेन अचानक आती है। वीडियो से पता लगता है कि वहां मौजूद लोगों को ट्रेन के आने की भनक तक नहीं लगी। रविंदर सिंह रॉबिन ने बताया कि इस कार्यक्रम में मंच पर पंजाब सरकार में मंत्री नवजोत सिद्धू की पत्नी नवजोत कौर सिद्धू भी मौजूद थीं। चश्मदीदों ने क्या देखा? हादसे के वक्त घटनास्थल पर ही मौजूद रहे चश्मदीद अमरनाथ ने बताया, रावण को आग लगाई गई, पटाखे बज रहे थे। इस बीच एकदम से ट्रेन आ गई। किसी को ट्रेन के आने की आवाज़ सुनाई नहीं दी। मैंने दो लड़कों का हाथ खींचकर उन्हें बचाया। मैंने देखा कि 25 से 30 लोगों की लाशें बिछ गई हैं। मैंने इन लाशों को उठाकर दूसरी जगह पहुंचाया। मेरे हाथ पूरे खून से भर गए। मैं अभी अभी इन्हें धोकर आया हूँ। उनमें कई मेरे पहचान के लोग थे। मैंने उनके चेहरे देखे। अमित अमित कुमार का घर घटनास्थल के पास ही है। वह घटना के वक्त अपने घर की छत पर मौजूद थे।
उन्होंने बताया, ट्रेन बहुत स्पीड में आई, ट्रेन ने कोई हॉर्न नहीं दिया। उस ट्रेन ने वहां खड़े सभी लोगों को कुचल दिया। स्टेज से कहा गया था कि लोग पटरी से दूर होकर खड़े रहें। ये आयोजन हर साल होता है। घटना के बाद तनाव अस्पतालों और एम्बुलेंसों को अलर्ट पर रखा गया है। घटनास्थल पर लोग प्रशासन के खिलाफ काफी गुस्से में हैं। शुरुआत में शवों को ले जाने के लिए प्रशासन को खासी मशक्कत करनी पड़ी क्योंकि आक्रोशित लोग उन्हें ऐसा करने नहीं दे रहे थे। पुलिस कमिश्नर सुधांशु शेखर श्रीवास्तव ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह दुख और संवेदनाएं इस घटना पर राष्ट्रीय और प्रदेश स्तर के नेताओं ने ट्वीट करके दुख जताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घटना पर गहरा दुख जताया है। उन्होंने लिखा, ये दिल दहलाने वाली त्रासदी है। अपने प्रियजनों को खोने वाले लोगों के प्रति मैं गहरी संवेदनाएं व्यक्त करता हूं और घायलों के लिए प्रार्थना कर रहा हूं। मैंने अधिकारियों को तत्काल मदद का निर्देश दिया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने पंजाब की कांग्रेस सरकार और कार्यकर्ताओं से पीड़ितों को तत्काल राहत पहुंचाने की अपील की है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने ट्वीट करके बताया है कि वे घटनास्थल पर पहुंच रहे हैं। उन्होंने लिखा, दशहरे के मौके पर अमृतसर में हुए ट्रेन हादसे के राहत और बचाव कामों का जायजा लेने के लिए मैं खुद वहां पहुंच रहा हूं। मेरी सरकार की ओर से मृतकों के परिजनों को पाँच लाख रुपए और घायलों को सरकारी और निजी अस्पतालों में मुफ्त इलाज दिया जाएगा। केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने भी इस ट्वीट किया, रेलवे राहत और बचाव अभियान में जुटा हुआ है। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने ट्वीट किया, पंजाब में दशहरे के दिन गई लोगों की अनमोल जानों के नुकसान के दर्द को मैं शब्दों में बयां नहीं कर सकता। मृतकों के परिजनों के लिए संवेदनाएं और घायलों के लिए प्रार्थना कर रहा हूं।
Move that in my direction. So grateful for that, such a blessing, yeah.